जयपुर मुंबई ट्रेन में रेलवे RPF Constable ने ओपन फायरिंग कर चार लोगों को मौत के घाट उतार दिया है। मरने वाले चार लोगों में एक आरपीएफ के असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के अलावा दो मुस्लिम लड़कों को गोली मार दी गई है। गोली मारने के बाद खून में लुत्पुत जख्मी मुस्लिम लड़के के सामने खड़े होकर इस कांस्टेबल ने कहा, Hindustan Mei Rehna Hai Toh मोदी और योगी को वोट देना होगा। मोदी देश के प्राइम मिनिस्टर और योगी उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर बनेंगे। और सबसे बड़ी बात, कांस्टेबल ने कहा, मरने वालों को पाकिस्तान से ऑपरेट किया जा रहा है। देश की मीडिया सब दिखा रही है और मीडिया को सब पता है। अब तक यही समझा जा रहा था कि मीडिया में हर रोज़ मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाने से सिर्फ अनभक्त और जाहिल लोग ही गुमराह हो रहे हैं, लेकिन इस RPF Constable के जरिए मीडिया का जिक्र करते हुए चार लोगों की जान लेता देख अफसोस हो रहा है कि पढ़े लिखे गवर्नमेंट ऑफिसर भी मेन स्ट्रीम मीडिया के जरिए धर्म के नाम पर नफरत का शिकार हो रहे हैं। अगर देखा जाए तो इस तरह के हादसों का असल जिम्मेदार मेन स्ट्रीम मीडिया है, जो दिन रात मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलने का काम कर रहा है। रेलवे RPF Constable का नाम चेतन सिंह है, जिसने ऑटोमेटिक सर्विस राइफल के जरिए सबसे पहले अपने हेड ऑफिसर एएसआई टीकाराम मीना के साथ और एक शख्स को गोली मारकर मौत के घाट उतार दिया है। फिर उसके बाद ट्रेन में सफर कर रहे अब्दुल खदीर और असगर नामी मुस्लिम नौजवानों को गोली मार दी है। मुस्लिम नौजवान को गोली मारने के बाद कांस्टेबल ने कहा, इस देश में रहना है तो मोदी और योगी को वोट देना होगा। इस देश में मोदी सरकार ने मीडिया के जरिए धर्म की राजनीति कर लोगों के दिलों में इतनी नफरत भर दी गई है कि गवर्नमेंट ऑफिसर भी मोदी और योगी के नाम पर मासूम लोगों की जान ले रहे हैं। 2024 इलेक्शन करीब है और इस तरह डर का माहौल फैलाया जा रहा है।
This video presented by Sri Basveshwar Medical and General Store, providing the highest quality and 100% genuine medicines, 24 into 7 hours medical is open and free home delivery also available. Medicines at your doorstep. Opposite Basveshwar Hospital, Sedam Road, Kalaburagi.